Hello friends, welcome to Kauser classes. आज की वीडियो है Nios के सभी स्टूडेंट के लिए, चाहे आप जून वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है, जिनके एग्ज़ाम अप्रैल में होने वाले थे, या फिर आप अक्टूबर वाले स्टूडेंट हैं, या ऑन डिमांड वाले स्टूडेंट हैं, या फिर आप हैं स्टूडेंट अप्रैल 2022 वाले। कोई भी स्टूडेंट मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप अगर Nios के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। देखिए, काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि मैम हम Nios वाले बच्चों के बारे में कोई क्यों नहीं बात कर रहा। जितने भी न्यूज़ चैनल वाले थे, एजुकेशन मिनिस्टर थे और जितने भी यूट्यूबर्स हैं, वो सब सीबीएसई के बारे में बात करके बैठ गए, हमारे बारे में किसी ने क्यों नहीं बोला कि क्यों आप स्टूडेंट Nios के स्टूडेंट को लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, आपके बारे में क्यों बात नहीं कर रहे, कि कोई भी न्यूज़ चैनल वाले Nios के बारे में क्यों नहीं बोलते। सीबीएसई के बारे में बड़े बड़े चैनल्स भी कवर अप कर रहे हैं, लेकिन Nios के बारे में इसलिए नहीं बोला जाता। आप खुद भी जाइए यूट्यूब चैनल पर जाके सर्च करिए, किसी भी सीबीएसई के आप चैनल को देख लीजिए, वहाँ पर किसी पे टेन लाख हैं, किसी पे ट्वेंटी लाख हैं, ठीक है। इस इस तरीके से वहाँ पर क्या है, सब्सक्राइबर हैं, यानी कि बच्चे जुड़े हुए हैं एक चैनल से। अब मान लीजिए वहाँ पर अगर दस लाख बच्चे भी जुड़े हुए हैं तो इसमें से अगर एक लाख ने भी ट्वीट कर दिया तो बात तो वैसे ही ट्रेंडिंग कर जाएगी, ठीक है। अब आप Nios का किसी भी चैनल पर जाके देख लीजिए, यूट्यूब पर कहीं पर भी जाइए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर कितने मिलेंगे, थर्टी टू। आप खुद ही डिसाइड करिए कि जो इस न्यूज़ वाले हैं, बड़े बड़े न्यूज़ वाले हैं, वो दस लाख बच्चों को सपोर्ट करेंगे, उनके बारे में बात करेंगे, या फिर बत्तीस हज़ार बच्चों के बारे में बात करेंगे। आ, खुद एक बार थोड़ा सा सोचिएगा। इसलिए मैं बार बार बोलती आ रही हूँ कि बच्चों एक साथ चैनल पे जुड़ जाइए। देखिए, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं या फिर वीडियो को लाइक करते हैं या फिर हमारी वीडियो को शेयर करते हैं, इसके हमें कोई पैसे नहीं मिलते। आपकी अगर वीडियो चल जाती है, अगर ये वीडियो पे व्यूज़ आ रहे हैं, व्यूज़ के भी हमें पैसे नहीं मिलते, पैसे मिलते हैं इस वीडियो पे आने वाले ऐड के। और आपने देखा होगा, मैं कोशिश करती हूँ वीडियो छोटी हो और उस वीडियो पे आपने देखा भी होगा एक ऐड आ जाता है कभी कभी, उस पर मैं कोशिश करती हूँ कि ऐड ना लगाया जाए जाए। देखिए, मैं हर वीडियो में यही आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि आप बच्चे चैनल को मतलब एक यूनिटी बना लो, यहाँ पर एक साथ सभी बच्चे जुड़ जाओ, ताकि हम जो कोई भी बात कहें हमारी बात को ज़्यादा सुना जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं बार बार बोल भी रही हूँ, लेकिन काफ़ी बच्चों ने इस बात को नहीं सुना। अब बच्चे हैं खुद ही कमेंट कर रहे हैं, आप एक बार कमेंट्स देख लीजिए बच्चों की, आप देख सकते हैं कमेंट साइड में देख सकते हैं। देखिए, इनके ट्वीट में इन्होंने अपने कमेंट्स में ये लिखा है कि मैम आज मैंने देखा था जो सीबीएसई के बच्चे थे उन्होंने 25 से तीस हज़ार बच्चों ने ट्वीट किया था, लेकिन Nios के सिर्फ 110 बच्चों ने ट्वीट किया था। ऐसे अगर बच्चे एक साथ सपोर्ट नहीं करेंगे, यानी कि मिलके एक साथ नहीं आएंगे, तो मैम पक्का हमारे एग्ज़ाम हो जाएंगे, प्लीज़ इस कमेंट पर वीडियो बना दीजिए, ठीक है। देखिए, एक और नेक्स्ट कमेंट है, आप यहाँ पर इस कमेंट को देख सकते हैं। इन्होंने बोला है कि दीदी सभी स्टूडेंट आपकी बात मानते हैं, तो प्लीज़ हमारे एक व्हाट्सएप ग्रुप बना दीजिए जहाँ पर हम एक दूसरे के साथ मिलकर डिस्कस कर सकें और एक दूसरे के साथ मिलकर हम जो है वो कोई प्लान मतलब एक साथ यूनिटी बना सकें। तो, तो देखिए डियर, ये पॉसिबल नहीं है कि व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाए। इससे पहले मैंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था स्टार्टिंग में, लेकिन काफ़ी बच्चे वहाँ पर क्या करते हैं, आपस में ही बातें करने लगते हैं, बहुत सारे बच्चे लिंक शेयर कर देते हैं कि अब ये डेट शीट आ गई, अब ये आ गया, मतलब बच्चे आपस में परेशान हो जाते हैं। तो पॉसिबल नहीं है कि मैं वहाँ पर सबको रिप्लाई करती रहूँ। इससे अच्छा सबसे बेस्ट तरीका ये है, अगर आप मुझे वीडियोज़ के ऊपर सजेशन देना चाहते हैं कि मैम इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए, तो आप फटाफट से मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर दीजिए। देखिए डियर, ग्रुप बनाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी आवाज़ को भी जिस ऐसे ही उठाया जाए जैसे कि सीबीएसई वाले बच्चों की आवाज़ को उठाया जाता है, उनके बारे में सब लोग बात करते हैं, तो आप सभी स्टूडेंट को पहला कदम उठाना पड़ेगा। आप सभी स्टूडेंट को यहाँ पर एक साथ जुड़ना होगा। आप और वो कैसे कर सकते हैं, आपको चैनल सब्सक्राइब करना होगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा और सबसे भी रिक्वेस्ट करनी होगी कि हम Nios के एक जगह जुड़ जाते हैं सभी बच्चे, ताकि हमारी बातों को भी उठाया जाए। तो देखिए, कोई भी कितने भी बड़े से बड़े आ, कोई नेता हैं या जो भी हैं, कोई सेलिब्रिटीज़ भी हैं, वो सब क्या करते हैं कि ट्विटर अकाउंट पर अपनी आवाज़ उठाते हैं। तो आप स्टूडेंट से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि दो ही ऑप्शन बहुत बेस्ट हैं, एक तो यूट्यूब और दूसरा है आपका ट्विटर अकाउंट। तो दोनों पर ही आप मुझे फॉलो कर लीजिए ताकि हमारी जो बात है उसको आगे हम पहुँचा सकें, यानी कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर तक, Nios तक हम ईजिली अपनी बात को रख सकें। यहाँ पर मैं एक कमेंट और पिक करना चाहूँगी और आप ये कमेंट साइड में देख सकते हैं। इन्होंने बोला है कि I am twelfth class student from NIOS, जो भी मेरी तरह Nios का, का स्टूडेंट हो उन सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है। सीबीएसई स्टूडेंट को बहुत लोग सपोर्ट कर रहे हैं, पर हम Nios वाले स्टूडेंट को सिर्फ कौशल मैम और बहुत कम यूट्यूबर ही सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए हम सब Nios स्टूडेंट को मिलकर कौशल मैम के चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना होगा, क्योंकि मैम ऐसे ही Nios के स्टूडेंट की प्रॉब्लम सॉल्व करती रहें। सबसे पहले मैं आपको thank you बोलना चाहूँगी, थैंक यू सो मच. और डियर, मैंने आपकी कमेंट्स जो है वो सभी बच्चों तक पहुँचाती है। अब, अब बाकी बच्चों की मर्जी है कि वो एक यूनिटी बना कर रखना चाहते हैं कि नहीं रखना चाहते, आगे फ्यूचर में इस तरह की कोई प्रॉब्लम उनको फेस ना करनी पड़े, ताकि हम उनकी बात को, उनकी आवाज़ को उठा सकें। अब यहाँ पर कमेंट्स तो हो गए, लेकिन अभी भी बच्चे पूछ रहे हैं मैम एग्ज़ाम होने के कितने चांसेस हैं। तो जिस तरीके से बच्चों का अभी लास्ट उसमें देखा होगा मीटिंग में परफॉर्मेंस था, पहली बार की जो मीटिंग हुई थी सेवनटीन मई को, उसमें बच्चों ने ट्रेनिंग नंबर वन पर ले आए थे, जो उनकी बात थी कि सभी ट्वेल्थ के एग्ज़ाम कैंसिल होने चाहिए। बट अभी जो दूसरी मीटिंग हुई थी वहाँ पर बच्चों ने ऐसा कुछ नहीं किया था, बहुत कम बच्चे जो थे उन्होंने ट्वीट किया था। और जिस तरीके से बच्चों ने कम सपोर्ट किया, उसके बाद में क्या हुआ है कि आपके एग्जाम होने के और आपके एग्जाम ना होने के चांसेस जो हैं फिफ्टी फिफ्टी हो गए हैं। देखिए, मैं नहीं चाहती कि आप सभी स्टूडेंट के ऑफलाइन एग्जाम कराए जाएँ और इसके लिए मैं आपको लास्ट तक सपोर्ट करती रहूँगी। और आप स्टूडेंट से भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि देखिए, प्रॉब्लम्स जो हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। पहले ब्लैक फंगस थी, फिर वाइट फंगस, एंड अब अब नाम आ रहा है कि येलो फंगस की बात हो रही है। देखिए, नई नई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ऐसे में हम बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि एग्ज़ाम हो। तो देखिए कुछ भी हो सकता है, एक जून को पता चलेगा एग्ज़ाम के बारे में क्या है क्या नहीं है। लेकिन मेरी एक डिमांड है और मेरी हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से सीबीएसई वाले बच्चों के बारे में सोचा जा रहा है कि उनका 90 मिनट में पेपर कराया जाए और उनको जो है पेपर का जो पैटर्न है वो ऑब्जेक्टिव टाइप कर दिया जाए, यानी कि ईजी पेपर हो जाए काफ़ी, तो उस तरीके से Nios वाले बच्चों के बारे में भी सोचा जाए, क्योंकि Nios वाले बच्चों की तो बुक्स वगैरह भी टाइम पर नहीं आई हैं। तो ऐसा Nios वाले बच्चों के बारे में भी सोचा जाए। मैं Nios वाले बच्चों के बिल्कुल सपोर्ट में हूँ, उनका साथ दूंगी। तो आप सभी स्टूडेंट भी मेरा सपोर्ट करें, मेरा साथ दें। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.